बुद्ध का श्राद पर श्राद में जो श्रै आता है वो पाली का सब्द नहीं है और श्रै चुकी शै से आधे शै से और आधे रह से मिलके बनता है और जो शै शब्द है जो शल्जम में आता है जो शेहर में आता है वो पाली का नहीं है वो पुराना सब्द भारत का नहीं है इसलिए श्रै जो बनता है वो पाली का या बुद्ध का सब्द नहीं है, बुद्ध ने कभी उसको इस्तमाल नहीं किया तो फिर बुद्ध का श्राद कैसे है? अगर आप एक सब्द को देखेंगे, सब्द का नाम है सास से आकाडंडा से, सास सास का मतलब होता है, अनुसासन, डिसिप्लिन और अगर सास में आप वी लगा दें, तो वी लगाने से वो वी सास हो जाता है यानि कि कुछ विसेस, कुछ दोनों तरह से विसास हो गया और इसको अगर संसकाइट करें तो ये विस्वास हो गया तो विस्वास सब्द जो बना है वो सास से बना है ऐसे ही जो सब्द बने हुए हैं जिसको कहते हैं सद्द सद्द का मतलग होता है शब्द हो गया यानि जो हम लफ्ज बोलते हैं या बहुत सारे शब्द होते हैं इसी तरह जो सद्द सद्द है, बहुत बारी एक डिफरेंस आता है जिसको बोलते है सद्द है यजिनियों वन है, ए छोत Ugh होता है सद्द, पनकूतल घै कि भंते देथ मी यानि कि तीस रणन सद्धिंग पंचसीलंग देथ में भंते तो सद्धिंग का मतलब होता है साथ यानि कि जो साथ होता है त्रीस रणन के साथ में पंचसीलवी देख भंते ऐसा बार-बार आप सुनते हैं तो यह सद्ध जो बना है, सद्ध इसका मतलब होता है साथ और अगर इसको संसकाइट करें हम, modified करें, आज की जो मिलावटी भासा है उसके अंसार, जो पाली में mix की गई है, तो वो बनता है सद्ध से श्रद, यानि सद्धा, तो स्रद बना और स्रद से सद्धा बना सद्धा से शद्धा बना तो ये सद्धा बनता है तो सद्धा जो होता है वो साथ को बोलते हैं यानि कि अगर आपकी किसी में शद्धा है आपकी सद्धा है तो आप उसके साथ हैं यानि उसके साथ हैं तो उसमें बाद में कहते हैं कि श्रद्धा का मतलब विसास है, यानि विस्वास है, जबकि विसास का मतलब होता है कि उसका discipline maintain करना, दोनों तरह से discipline करना, उसका जो discipline है यानि कि अनुपसासन में रहना. जो अगला सब्द आता है, वो आता है साद, अब ये जो साद सब्द है, ये है बुद्ध का स्राद, क्योंकि साद सब्द को modified करके श्राद बनाया गया है, दर सल्षल ये original जो सब्द है, ये है साद, तो साध सब्द बना कैसे है दरसल से और धै से मिलके बना है से और धै को जोड़ा गया है तो सद होता है और बाद में इसको साध करके बुला गया तो साध का मतलब होता है से माने होता है निज को स्वैम को और धै मारन होता है धारन करना यानि के निज को धारन करना या जो चीज है निज से वो धारन करना जो समझाए आपने वो धारन करना या जो आपको दिया गया है वो धारन करना या जो नैचरल है उसको धारन करना यह जब हम यह कहते हैं कि वो साधक है इसका मतलब है कि वो धारन कर रहा है निज में यानि कि वो धारन करने वाला है तो साधक है और जो साध लेता है यानि कि जो धारन कर लेता है उसको कहते हैं साधू यानि कि वो व्यक्ति बन जाता है साधू बन जाता है उसने साध लिया धारन कर लिया, तो वो साधू हो गया, यानि निज को धारन करने वाला वन्तू, यानि कि वो व्यक्ति हो गया, तो जह हम कहते हैं साधू, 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 इसका मतलब यह कहते हैं कि निज को धारन किया, निज को धारन किया, निज को धारन किया, या धारन करने वाला, धारन करना अच्छा होता है तो ऐसा ही हो ऐसा ही हो ऐसा ही हो या इसको बाद में अगर अरबी भासा में कहें तो कहेंगे आमीन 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 यानि ऐसा ही हो तो जो साधू सब्द है जो साध सब्द है उस साध सब्द को बाद में स्राद बनाया गया, तो धारण कैसे करते थे पहले, ये समझें कि क्या धारण करना है, क्या नहीं, क्योंकि बुद्ध का अगर श्राद है, तो कैसा है, बुद्ध का साद है, तो कैसा है, महिना चल रहा है, वप मंगल उस सब क्या होता है, वप मंगल उस सब होता है, बीज को बोने का उत्सभ, पुराने समय, बुद्ध के समय, बुद्ध से पहले, बुद्ध ने भी इसको खुब मनाया है, जब खेतों में बीज बोई जाते थे, तो वह अपने खेतों में जाते थे, तो वहाँ वप मंगल उत्सभ होता था, और खेत भी क्या थे, दरसल धहीं बोई जाते थे, धान बोई जाते थे, चावल बोई जाते थे तो चावल वहाँ जो निकलता था, वहाँ पर चावल का पौधा होता था उसको जगे-जगे रोपा जाता था और वो सारा पूरा गाउं, पूरा कबीला, पूरा एरिया, सारा उन खेतों में होता था वहाँ उत्सब बनता था उसको वप मंगल उत्सब कहते थे तो वप मंगल उत्सब जा चुका है जिसको आज के समय आप क्या बोलते हैं गड़पती वपा मोरिया यानि नाम बदल गया है वप उसी में है तो गड़पती वप्पा मोरिया जा चुका है और जो धान है जो धाई है जो चावल है वो बोई जा चुके है अब सिर्फ वहाँ पानी देखना है कि जो बारिस का पानी है वो कितना रुका हुआ है खेतों में क्योंकि सचाई का साधन बारिस का पानी होता था पहले उसको मेंड बना की बांगना है और इधर भिकों के जाने का समय आ रहा है क्योंकि भिकों को दो मेहने हो गए है वसावास में और दो मेहने के बाद में उनके जाने का समय आ गया है क्योंकि अब जैसे ही वो जाएंगे उ वैसे ही उनको तियारी करनी है, उधर जो लोग हैं, उनको भी खेतों में जाना है, काम करना है, क्योंकि उनकी फसल है, वहां उनको देखना है, तो ये सिस्टम बनाया गया, कि भिक्कु चोकि गाउं के आसपास रहते हैं, नगर के आसपास रहते हैं, निगम के आसपास रहते हैं तो वहां उनको खाना भी पहुचाना है और खाना पहुचाने के साथ साथ में नियम भी बादना है क्योंकि सारे लोग खाना नहीं पहुचा सकते इसलिए वन वाई वन वाई वन वाई एक सिस्टम बनाया गया क्या सिस्टम बनाया गया सिस्टम ये बनाया गया कि जो उनको खाना लेके जाएगा वो उपोसत करेगा और वो उपोसत करेगा तो वो क्या करेगा उपोसत में उपोसन यानि कि अपने जो मातार पिता हैं उनकी जो अच्छाई हैं उनका उपोसन करेगा साधना करेगा साध करेगा विपसना करेगा तो विपसना साधना कर वो अपना सर भी मुडवाएगा, यानि गंजा भी होगा, और कपड़े भी हलके पहनेगा, मोश्टी सफेद ही होते थे तो सफेद कपड़े पहनेगा, तो वो वहाँ भिक्कों के पास जाएगा, जाके उन से उपोसत के सील लेगा, आठो सील लेगा, सील लेके वहाँ उपोस जिन्दान उसको बोला करते थे, तो कौन करेगा इसको, क्योंकि डे बंदे हुए हैं, तो ये तैह हुआ कि जिसके माता पिता जिस दिन मरे हैं, उस दिन वो उपोस्त करेगा, तो मरे हुए का हिसाब कैसे लगाते थे पहले, पहले पक्वारे होते थे, पक्वारे मतलब 15 दिन काला पक्ष जबकी चंदर्मा घटता है और अमावस्य रात आती है अंधरी रात आती है उसको कृष्ण पक्ष बोलते हैं तो पंद्रे दिन में से पहले जो तिथियां कलेंडर होते थे वो होते थे के जैसे पहली हो गई यानि प्रती पदा हो गई या दुतिया हो गई या तितिया हो गई या चतुति हो गई या पंचमी हो गई या छट हो गई या सब्तम हो गई ऐसे एक अदस यानि कि पंद्रे त यानि एक से लेके पंद्रे के बीच में तारिक थी, पहले तीस तारिक नहीं हुआ करती थी, ना 31 ना 28, ये कलंडर बाद में बना है, तो पंद्रे से ही आखला चलता था, चंदरमा के हिसाब से, तो कोई ना कोई तो उस दिन मरेगा, तो सब ने दिन बाट लिए, कि जिस दिन जिसके माबाप मरे हैं, उस दिन वो उपोसत करेगा, अपने माबाप के अच्छे गुणों को याद करेगा, साधना करेगा, साध करेगा, और भिक्वों को खाना देगा, और सर भी मुड़ाएगा, सारे ये काम करेगा, तो जैसे पूरे गाउं में तीन परिवार ऐसे हैं, जिनके दुतिया को या तितिया को या चतुति को या पंचमी को कोई मरे है तो उस दिन वो दो या तीन फैमली मिले के सारा काम करेंगे और वो उस दिन उपोसत करेंगे और वो साधना करेंगे इस साधना को बाद में मौडिफाइड करके सराध किया गया और सराध जब हुआ तो ये सराध का यानि साध का नियम बाद में बदला गया कुछ लोग जहां बिक्कु एकटे होते थे वहां पर साधना करते थे साध करते थे और कुछ जहां बिक्कु जादा एकटे होते थे वो साध जगे होती थी पूरे भारत में वहाँ पर भी वो साध करते थे पुराने समय में संबोधी था संबोधी क्योंकि बोधी तो वहाँ से कभी गयी नहीं मगर जब बुद्ध को यहाँ से हटाया गया उनकी मूर्टियां दफनाई गयी उनके भिक्कों कु मारा गया और बुद्ध की पद्दती को पूरे भारत से खतम करने की कुछ की गई तो ये कह दिया कि बौध यहां से चला गया, बौध ही यहां से चली गई, भारत से बौध ही चली गई उस जगह का नाम बौध ही गया पड़ा, बौध गया पड़ा, जबकि वहां बौध आया है क्योंकि साधना विप्सना के लिए, सरी पर बाल नहीं हुँगे, साधना विप्सना अच्छी होती है। वह निर्जीन्दा रिवर है जो की बहुत बड़ा पार्ट है उसका वहाँ वह बैट जाते हैं। पानी जो आता है उसमें से बारिस का आता है, इसलिए डूबने की कहीं दिक्कत होती नहीं है, वहाँ वो सादमा बेपस्टना करते हैं और वहाँ बहुत बिक्को होते हैं, तो बिक्को दान को करते हैं, यानि कि उनको पिंड बात कराते हैं उसको पिंड दान भी बोलते हैं पिंड मतलब होता है चावल का और जो मधू होता है यानि शेहद होता है उसका और दूद का पका हुआ जो खीर होती है और उसकी पिंडी बनाते हैं पिंडी मतलब लड़ू आप आज भी अगर पंजाम मे उत्तम भोजन तो उसको कहते हैं पिंडदान होना है तो यानि लोग महां जाते हैं भोजन दान का नाम पिंडदान पढ़ गया वैसे भी जो भिकु है वो पिंडपात के लिए जाते थे वो कभी खाने के लिए नहीं जाते थे क्योंकि पिंडपात बोला जाता था कि पिंडप ले जा रहे हैं या भिक्कु अपनी चरियक ले जा रहे हैं विक्कु मतलब जो भमर करते हुए घूमते हुए दिखा देते हैं उनको भिक्कु बोलते हैं या भिक्कुनी जो भमर करते हुए घूमते हुए जो देखती हैं और दिखा देती हैं उनको भिक्कुनी बोलते हैं त दूसी जगे जो आती है, जो फेमस है, वो है कासी, बनारस सारनाथ, तीनोज का नाम एकी है, या वारणसी, चारो नाम एकी है, तो सारनाथ, सारनाथ के अंदर भगवान बुद्ध ने सबसे पहले भिक्को संग बनाया था, उसकी बड़ी मानता है, और इसनिए दूसे नमबर पर लोग वहां जाते हैं, क्योंकि वहां भिक्को बहुत होते हैं, और वहां पर वो पिंड़दान करते हैं, खानादान करते हैं, और अपने पूर्वजवका, अपने माता पिता को याद करते हैं, उनके गुणों की साधना विपसना करते हैं, और अपने आपको पोशन करत तीसरी जगह है इसकी बोधिनाथ, यानि बोधिनाथ जिसको आज हम बुद्धनाथ या बद्धिनाथ या बद्रिनाथ बोलते हैं, वहाँ पर ये पहाड़ों में जगह है, वहाँ भी बहुत सारे भिक्कु जाके शांती से ध्यान करते हैं, तो वहाँ भोजनदार हो, नाम उसका कुरूक्षिद रहा गया, पहले तो कुरूपदेश बहुत बड़ा था, तो उस कुरूपदेश का नाम तो कोई शहर का है, नहीं, राज्य का है, मगर उसके राज्य के नाम पर छोटा सा एक जगए है जिसको कुरूक्षिद बोलते हैं, मगर वह एक्चुल जो आज भी उस city को थने सरी बोलते हैं, अगर आप कभी कुरुक्षेतर जाएंगे, हरियाना में पढ़ता है, तो आप पता करेंगे कि कुरुक्षेतर बहुत चोटा सा नया सहर है, और उसके पीछे जो बसा हुआ है, वो थने सर है, थने सर का मतलब है थेरा सिर, सिर माने हैड होत और थेरा माने जहां थेरा लोग थेरा भिकूर रहते थे, तो वहां बहुत बड़ी उनिवस्टी है, अभी भी वो यूनिवस्टी जहां कुरुक्षेतर यूनिवस्टी बनी हुई है, वहां भिक्कों की एक बहुत बड़ी उनिवस्टी दभी हुई है, और आप लोग चाह जो चौथे नमबर की है वो है पईया राज्ये, पईया राज्ये मतलब प्रग्या का राज्ये, इस पईया राज्ये को बाद में प्रग्या का राज्ये बुला गया, फिर इसको प्रियाग राज किया गया, और बाद में जब यहां मुगलाए तो इसको इलावात किया गया, यह जो पईया राज्य है या प्रग्या राज्य है या प्रियाग राज्य है यहां दो रिवर मिलती हैं एक गंगा और एक यमना बहुत बड़ बड़े यहां पाठ हैं यहां बहुत ज़्यादा लोग रहते हैं जो भिकूर रहते थे और बहुत ज़्यादा साधना तप करते पुर गंगा के और यमना के तट पर घाटों पर तो यहां खाने की ज्यादा आओ सकता पड़ते थी इसलिए सारे लोग साध करने यहां आते थे चौते नंबर पर और उनको दान देते थे और उनको खाना देते थे और वहां पर शाधना करते थे च्छटे नंबर की आती है मौथेरा, मतुरा ये महाथेरा यानि मौथेरा, मतुरा, महाथेरा ये वो जगह है जिसको आप मौथेरा के नाम से जाते हैं यहाँ एक बहुत बड़ी यूनिविश्टी रही है और यहाँ जब भी जमिन खुती है तो वहाँ पत्थर के नीचे सुदसन चक्र वाले बुद्ध का फोटो निकलता है सुदसन चक्र माने कि यानि कि जो दसन देने वाला जो धम चक्र है उसके साथ में सुदसन चक्र को धम चक्र बोलते हैं तो धमचक्र के साथ में यहां बहुत सारी चीह निकलती है, धमचक्र यहां का फेमस है, कोई कढ़ें यहां का भिकु रहा होगा, कढ़ें का मतलब है काला भिकु रहा होगा, जिसने इसको युनिविस्टी को चलाया होगा, और जो यहां का मुख्य महातेरा रहा होगा, उस मह गौतम वरंग यानि गौतम स्रेष्ट वर्धन गौतम के जो वरंग है वरंग माने जो स्रेष्ट होता है गौतम और धम माने धम और वर्धन माने वर्धन यानि गौतम के धम को बढ़ाने वाला परवत भी इसको बोलते हैं जिसको गोवर्धन परवत के नाम से बोला जाता है ये नाग वंसियों का रहा है क्योंकि यहां नाग राजजाओं का पूरा राजधनी रही है और यहां काली अनाग जिसको बोलते हैं उस नाग का यहां पर पूरा का पूरा क्योंकि काली अनाग जो बोला जाता है कोई काला भिकु रहा होगा, काला नाग भिकु रहा होगा, जो नाग वंसज रहा होगा, इसलिए काली नाग, काला नाग भिकु यहां बोला जाता है, उसको कणहें बोलते हैं, कणहें को संसकाइद करके किसन भी बोला जाता है, और उसको क्रशन भी बोला जाता है, तो कणहे क्रश्निक और किसन काला यह सब एक दूसरे के परियावाची हैं सब का मतलब ब्लैक कलर होता है तो काले रंग का नागवंजी कोई कणे बिक्कू रहा होगा जिसने परवत पे साधना कराता होगा और परवत पे धम को बढ़ाता होगा इसलिए इसका धम वर्धन परवत या गौतम धम वर्धन परवत बोला जाता है और जो आखिरा है वो है पुरी का जगनात जगनात का मतलब होता है जो जगाता है यानि कि जगनात का मतलब होता है कि जो नात है और जो जगाता है जगाता है कैसे जगाता है धमों में जगाता है देखना सिकाता है जो जन जागरन करता है और ये बुद्ध का ही इस्तान रहा है जिसमें बुद्ध का कोई अनुयाई वहाँ पर लोगों को जगाता है जगर नात्पुरी का मतलब है कि जगाने वाला कोई नात रहा है, जिसने सब को विजिल गया है, सब को धम दिया है, तो वहाँ पर सबसे ज़्यादा लोग साध के लिए आते हैं, सद्ध धगने आते हैं, तो ये गौतम बुद्ध का, यानि बुद्ध का साध है, श्राध है, और य जिसका जिस दिन कोई माता-पिता मरा है पंदर दिन के हिसाब से, वहाँ उसको उपसर करना चाहिए, भिकों को दान देना चाहिए, और जीब जंतों को भी खिलाना चाहिए, उस दिन खीर बनानी चाहिए, क्योंकि आज उस पिंड को खीर बोलते हैं, खीर बनानी चाहिए, और अपने माताप के तागे सारे गुणों की साधना कनी चाहिए यही सच्चा साध है यही अच्छा साध है इसी को श्राद बोलते हैं धन्यवाद यही अच्छा साध है यही अच्छा साध है यही अच्छा साध है यही अच्छा साध है